नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को बता रहे हैं कि स्वतंत्रता के बाद भारत में शिक्षा के सुधार के लिए कौन कौन सी समितियाँ गठित की गई और उनके क्या क्या कार्य दिए गए, जो कि परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि कौन सी कमेटियाँ कब गठित की गई, उनके अध्यक्ष कौन थे, उनका कार्य क्या था। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखें, आप एक बार में समझ जाएंगे कि कब किस कमेटी का गठन किया गया और उस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे और उनको क्या कार्य दिया गया। तो आइए दोस्तों देखते हैं, स्वतंत्रता के बाद सबसे पहले कमेटी गठित की गई, उस कमेटी का नाम था राधाकृष्णन आयोग या विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग। भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ उनचास के नवंबर माह में भारतीय विश्वविद्यालय शिक्षा की अवस्था पर रिपोर्ट देने के लिए नियुक्ति किया गया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के आज़ाद होने के बाद इसकी आवश्यकता अनुभव की गई कि देश की विश्वविद्यालयी शिक्षा का पुनर्रचना की जाए ताकि वह राष्ट्रीय एवं सांस्कृतिक पुनरुत्थान में सहायक हो, साथ ही वैज्ञानिक, तकनीकी एवं अन्य प्रकार के मानव शक्ति का विकास सुनिश्चित करे। इस आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। अब आइए दोस्तों जानते हैं दूसरी कमेटी, माध्यमिक शिक्षा आयोग। माध्यमिक शिक्षा आयोग सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन या Mudalier aayog की स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई। उसके बाद है दोस्तों विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। भारत का विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, जिसका अंग्रेजी होता है universe grant university grants commission UGC, केंद्रीय सरकार का एक उपक्रम है जो भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालयों को अनुदान प्रदान करता है। यही आयोग विश्वविद्यालयों को मान्यता भी देता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और छह क्षेत्रीय कार्यालय पुणे, भोपाल, कोलकाता, हैदराबाद, गुवाहाटी और बेंगलोर में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में की गई थी और इसके अध्यक्ष प्रोफेसर धीरेन्द्र पाल सिंह थे। आइए दोस्तों इसके बाद जानते हैं Kothari aayog. यह बहुत ही महत्वपूर्ण है Kothari aayog. Kothari aayog की स्थापना सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में भारत की केंद्रीय सरकार ने डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में स्कूली शिक्षा प्रणाली को नया आकार व नई दिशा देने के उद्देश्य से एक आयोग का गठन किया गया। इसे Kothari aayog के नाम से जाना जाता है। डॉक्टर कोठारी उस समय विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष थे। आयोग ने भारतीय स्कूली शिक्षा की गहन समीक्षा प्रस्तुत की, जो भारत के शिक्षा के इतिहास में आज भी सर्वाधिक गहन अध्ययन माना जाता है। Kothari aayog उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ या राष्ट्रीय शिक्षा आयोग भारत का एक पह, ऐसा पहला शिक्षा आयोग था जिसने अपनी रिपोर्ट में सामाजिक बदलावों को ध्यान में रखते हुए कुछ ठोस सुझाव दिए थे। उसके बाद है दोस्तों राष्ट्रीय शिक्षा नीति।
भारतीय संविधान ने चौथे भाग में उल्लिखित नीति निर्देशक तत्वों में कहा गया है कि प्राथमिक स्तर पर तक के सभी बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की जाए। उन्नीस सौ अड़तालीस में डॉक्टर राधाकृष्णन की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के गठन के साथ ही भारत में शिक्षा प्रणाली को व्यवस्थित करने का काम शुरू हो गया था। उन्नीस सौ बावन में लक्ष्मी स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में गठित माध्यमिक शिक्षा आयोग तथा उन्नीस सौ चौंसठ में दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में गठित शिक्षा आयोग की अनुशंसाओं के आधार पर उन्नीस सौ अड़सठ में शिक्षा नीति पर एक प्रस्ताव प्रकाशित किया गया, जिसमें राष्ट्रीय विकास के प्रति वचनबद्ध, चरित्रवान तथा कार्यकुशल युवक युवतियों को तैयार करने का लक्ष्य रखा गया। मई उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू की गई, जो अब तक चल रही। इस बीच राष्ट्रीय शिक्षा नीति की समीक्षा के लिए उन्नीस सौ नब्बे में आचार्य राममूर्ति की अध्यक्षता में एक समीक्षा समिति तथा उन्नीस सौ तिरानवे में प्रोफेसर यशपाल समिति का गठन किया गया। आइए दोस्तों देखते हैं उसके बाद भारत में उन्नीस सौ अड़सठ में नवीन सॉरी भारत में उन्नीस सौ छियासी में नवीन शिक्षा नीति नाम से एक शिक्षा नीति लागू की गई है। इस नीति की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि इसमें सारे देश के लिए एक समान शैक्षिक ढांचे को स्वीकार किया और अधिकांश राज्यों में ten plus two plus three संरचना को अपनाया गया। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे Hindi YouTube channel HighAndHigh Education को सब्सक्राइब करें ताकि आपको समय समय पर हम इसी तरह की अच्छी अच्छी जानकारियाँ पहुँचाते रहे। धन्यवाद दोस्तों।